सो हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त सुदीप स्वागत करता हूं आपको आपका Shikhar Institute की ऑनलाइन क्लासेस में। देखिए, हम जो टॉपिक पढ़ रहे थे रिलेशन एंड फंक्शन पढ़ रहे थे, एंड रिलेशन एंड फंक्शन को मैंने तीन पार्ट्स में बांटा हुआ है, Cartesian product of sets, relation and then functions. ठीक है, Cartesian product of sets हम ऑलरेडी कल के वीडियो में पढ़ चुके हैं। मैंने कल एक वीडियो अपलोड की थी, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है उसको पहले देखिए। एक्चुअली जो Cartesian product of, of sets था ये क्लास इलेवेंथ में था, लेकिन हो सकता है कई लोगों ने पढ़ा ना हो, इसलिए मैंने रिवाइज़ करवाया था। ठीक है, अगर आप भूल चुके हैं या आपने पढ़ा नहीं है तो जो मैंने वीडियो अपलोड करी है Cartesian product of sets नाम से, उसको आप तुरंत देख लीजिए। ठीक है, आज हम जो टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो है रिलेशन। ठीक, आज हम रिलेशन स्टार्ट करेंगे। सो रिलेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे कि अगर मैं कहूँ Ram is brother of Shyam, ठीक है, मैंने एक एग्जाम्पल ये लिया, Ram is brother of Shyam. फिर मैं कहता हूँ Sita is wife of Ram. ठीक है, इसी तरह मैं मैथमेटिकली कह रहा हूँ two is less than three, या मैं कहता हूँ line one is parallel to line two, या line one is perpendicular to line two, triangle one is congruent to triangle two. इसी तरह हो सकता है triangle one is similar to triangle two. ठीक है, तो मैंने ये सब कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं और इन एग्जाम्पल्स में हम देख सकते हैं जैसे कि राम और श्याम दो एलिमेंट्स हैं, ये एक एलिमेंट है राम और दूसरा एलिमेंट क्या है श्याम। और राम और श्याम को जोड़ने वाला यानी कि रिलेट करने वाला एक रिलेशन है is brother of. Is brother of क्या हो गया, एक रिलेशन हो गया। इसी तरह सीता और राम ये दो एलिमेंट है और is wife of ये रिलेशन है। ठीक है, फिर टू और थ्री दो एलिमेंट्स हो गए, लेस देन क्या है, ये एक रिलेशन है, पैरेलल टू एक रिलेशन है, परपेंडिकुलर टू एक रिलेशन है। तो अगर मैं इसके अकॉर्डिंग अपनी डेफिनेशन को जनरलाइज करना चाहूँ तो मैं ये कह सकता हूँ, जनरलाइज आप समझते होंगे, ठीक है, जनरलाइज का मतलब होता है एक ऐसा स्टेटमेंट लिखना जो सभी के लिए ट्रू होगा। ठीक है जी, तो अगर मैं जनरलाइज करना चाहता हूँ, ये जो ऊपर मैंने स्टेटमेंट्स लिखे इनको जनरलाइज करना चाहता हूँ, तो मैं कहूँगा रिलेशन जो होता है वो दो एलिमेंट्स के बीच में होता है, एक होता है ए, एक होता है बी, और इनके बीच में जो रिलेशन होता है वो हमने जनरलाइज कर लिया, उसको हमने आर से डिनोट किया है, यानी कि A is related to B, इसको ऐसे पढ़ते हैं। ठीक है, कैसे पढ़ते हैं मैं लिख के दिखा देता हूँ। A is related to B, इस तरह हम पढ़ते हैं, A is related to B, ये रहा आर यानी इज रिलेटेड टू, इस तरह हम पढ़ते हैं इसको। ए मतलब पहला एलिमेंट। अगर मैं ए रिलेटेड टू बी को अपने फर्स्ट एग्जाम्पल से कंपेयर करता हूँ तो ए की वैल्यू जो है, इसकी जो वैल्यू है वो है राम, और बी की जो वैल्यू है वो है श्याम, ठीक है। और जो आर की वैल्यू है वो है इज ब्रदर ऑफ, ठीक है। समझ में आ गया होगा आप लोगों को। इसी तरह सेकंड एग्जाम्पल से अगर कंपेयर करें तो ए की वैल्यू है क्या है, बिल्कुल सही, आपने सही सोचा एकदम, सीता। बी की वैल्यू क्या है, राम, है ना, और आर की वैल्यू क्या है, इज वाइफ ऑफ। अगर मैं थर्ड एग्जाम्पल से कंपेयर करूं तो देखिए जरूरी नहीं है कि रिलेशन स्टेटमेंट्स की फॉर्म में ही लिखा हो, हो सकता है सिंबल की फॉर्म में लिखा हो। ये भले ही सिंबल की फॉर्म में लिखा है लेकिन इसको अंग्रेजी में हम इज लेस देन पढ़ते हैं, तो पूरा इंग्लिश का फ्रेज है अच्छा खासा, ठीक है ना। तो two is less than three, यहाँ पे जो टू है वो पहला एलिमेंट है, जो थ्री है ये दूसरा एलिमेंट है, और जो इज लेस देन है ये क्या है, ये हो गया रिलेशन आपका। इसी तरह ये सारे एग्जाम्पल्स हैं। तो जनरलाइज करके हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, एक तरीका तो ये हो गया, दूसरा तरीका हम ऐसे भी कह सकते हैं, और ए एंड बी ये रिलेटेड है, तो मैं कहूँगा A comma B belongs to R. इसका मतलब भी वही होता है, ए इज रिलेटेड टू, मतलब इसको ऐसे पढ़ेंगे ए इज रिलेटेड टू, फिर यहाँ पे आएंगे बी। पढ़ने का तरीका ऐसे होगा और लिखने का तरीका होगा A comma B belongs to R. आप चाहे ऐसे लिखिए चाहे आप ऐसे लिखिए, दोनों एक ही बात है, दोनों अलग-अलग तरीके से दिखाया जा रहा है बस, और है एक ही बात, ठीक है जी। तो मुझे अभी तक जो रिलेशन को देख के समझ में आया है वो ये आया है, रिलेशन हमेशा दो एलिमेंट के बीच में होते हैं, ठीक है। और दो एलिमेंट आएंगे कहाँ से, दो एलिमेंट किसी ना किसी सेट से आएंगे। तो अब हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं, रिलेशन की डेफिनेशन क्या है। तो पहले हम लोग लेमैन्स डेफिनेशन देखेंगे, ठीक है जी। लेमैन्स डेफिनेशन का क्या मतलब है? लेमैन्स डेफिनेशन का मतलब है आम जनता को समझाने योग्य definition, layman's definition of relation, ठीक है जी। तो है क्या रिलेशन, ये हम लिखने वाले हैं इस डेफिनेशन में। आप भी एक कॉपी बनाइए, उसमें ज़रूर लिखिए, ठीक। चलिए रेड से लिख लेते हैं। तो पहली बात तो मैं इसमें ये कह रहा हूँ, सपोज यानी मान लेते हैं, सपोज यानी मान लेते हैं ए एंड बी दो sets हैं, A and B are two sets, हम ऐसा मान लेते हैं। नॉन एम्प्टी sets भी आप लिख सकते हैं। A and B are two sets, ऐसा हमने मान लिया है, ठीक है जी। आप एक्स और वाई भी मान सकते हैं, मैंने ए और बी मान लिया है। Suppose A and B are two sets, then, then a relation, ठीक है, तब रिलेशन क्या होगा, रिलेशन को हम दिखा रहे हैं यहाँ पे कैपिटल आर से। Then a relation capital R is a rule, यानी रिलेशन क्या है, सिर्फ एक रूल है, इज अ रूल। मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, आप भी अंडरलाइन कर लेना कॉपी में। जो रिलेशन आर है वो एक रूल है, ठीक है, which relates, which relates Elements of set A to the elements of set B. ठीक है, क्या मतलब है इसका? देखिए मान लेते हैं हमारे पास दो सेट है, ये मान लेते हैं ये हमारे पास पहला सेट हो गया ए और ये हमारे पास दूसरा सेट हो गया लेट्स से बी। ठीक है, पहले सेट में कुछ एलिमेंट्स हैं, जैसे कि मैं हो सक मैं यहाँ पे मान रहा हूँ कि ये बॉलीवुड के एक्टर्स का सेट है, तो मैंने मान लिया अक्षय कुमार, ठीक है जी। फिर मैंने मान लिया एक हमारे धर्मेंद्र पाजी हुआ करते थे, तो धर्मेंद्र जी मान लिया, धर्मेंद्र, ठीक। फिर मैंने यहाँ पे अभिषेक मान लिया, अभिषेक, ठीक है जी, अभिषेक बच्चन है ये। फिर है शाहरुख खान, शाहरुख मान लिया मैंने, ठीक है ना। तो यहाँ पे कुछ एक्ट्रेसेस हैं जैसे हेमा मालिनी, ठीक है। देन हमारे पास है ऐश्वर्या राय, ऐश्वर्या, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है लेट्स से ट्विंकल खन्ना, फिर है एक हम मान लेते हैं करीना कपूर। चलिए ठीक है, अब मैं क्या कहता हूँ, मैं कहता हूँ यहाँ पे पहला सेट हो गया जिसमें कुछ एलिमेंट्स हैं, ये एक्टर्स है, बॉलीवुड एक्टर्स का सेट है, ऐसे ही बॉलीवुड एक्ट्रेसेस का सेट है, ठीक है। हम इनको रिलेट किस तरह कर रहे हैं, मैं कहूँगा मतलब हमें जो रिलेशन दे रखा होगा इस तरह है। मान लेते हैं रिलेशन का नाम आर है, इसमें दो एलिमेंट्स को आपस में रिलेट किया जा रहा है, ए और बी को, ठीक है, ए और बी को रिलेट। तो देखिए यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि जो रिलेशन का नाम है वो क्या है, आर हो गया, ठीक है। और मैं कह रहा हूँ रिलेशन जो है दो एलिमेंट्स के बीच में है, ए और बी के बीच में। देखिए मैंने आपको शुरू में बताया था रिलेशन हमेशा दो एलिमेंट के बीच में होता है। अब मैं ये सारे तो लिख नहीं सकता एलिमेंट्स, तो मैं इन सब एलिमेंट्स की जगह पे लिख रहा हूँ स्मॉल ए और इन सब एलिमेंट्स की जगह पे लिख रहा हूँ स्मॉल बी। अब मैं यहाँ बता रहा हूँ जो स्मॉल ए आएगा वो कहाँ से आएगा, स्मॉल ए आएगा कैपिटल ए, कैपिटल ए क्या है हमारा सेट है, ये वाला सेट, ठीक है। फिर आएगा जो स्मॉल बी है यानी जो सेकंड एलिमेंट है वो कहाँ से आएगा, कैपिटल बी से, ठीक है जी। अभी मैंने रिलेशन नहीं बताया है, अब मेरे पास जगह खत्म हो गई इसलिए मैं लाइन चेंज कर रहा हूँ, अगर आपके पास रहेगी तो आप मत चेंज करना। तो मैं लिख रहा हूँ कि ए और बी को तब रिलेटेड माना जाएगा if A is husband of B, तब रिलेटेड माना जाएगा, ठीक है। अब जरा चेक करते हैं, पहला एलिमेंट मुझे यहाँ से लेना है, इस सेट से लेना है, तो मान लीजिए मैंने अक्षय पिक कर लिया, Akshay is husband of Hema, गलत नहीं होगा related. Akshay is husband of Aishwarya, गलत। Akshay is husband of Twinkle, सही बात है, तो ये इससे रिलेट हो गया।
ठीक है जी, Dharmendra is husband of Hema, सही बात है। Dharmendra is husband of Aishwarya नहीं, Dharmendra is husband of Twinkle नहीं, Dharmendra is husband of Kareena नहीं। ठीक है जी, अब Abhishek is husband of Hema तो नहीं है, Abhishek is husband of Aishwarya है, ये करेक्ट हो गया। ठीक है, Abhishek is husband of Twinkle, Abhishek is husband of Kareena गलत है। फिर बात करते हैं Shahrukh is husband of Hema, Aishwarya, Twinkle, Kareena किसी का नहीं है। ठीक है जी, तो ये हमारा रिलेशन का कौन सा डायग्राम हो गया, इसे हम लोग बोलते हैं एरो डायग्राम। इस डायग्राम को हम बोलते हैं एरो डायग्राम। ठीक है, अच्छा ये जो मेथड अभी मैंने लिखा था जिसमें हमने डायरेक्टली रिलेशन नहीं बताया था कि कौन सा किससे रिलेटेड है, पर हमने एक जनरलाइज स्टेटमेंट लिखा था, तो इसको बोलते हैं हम लोग set builder form, set builder form. ठीक है जी, अच्छा अब हम एक चीज़ और कर सकते हैं, जब हमने रिलेशन बना लिया है तो मैं ऐसे भी लिखता हूँ R is equal to, R is equal to कौन सा किससे रिलेटेड है, जो अक्षय है वो रिलेटेड है किससे, ट्विंकल से रिलेटेड है। ठीक है, फिर धर्मेंद्र किससे रिलेटेड है, हेमा से रिलेटेड है। ठीक है, फिर अभिषेक किससे रिलेटेड है, ऐश्वर्या से रिलेटेड है। ठीक, और कोई तो रिलेटेड नहीं है, तो ये मैंने लिख लिया है रिलेशन। और जब हम इस तरह से रिलेशन लिखते हैं, डायरेक्टली एलिमेंट्स के बीच में रिलेशन लिखते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं रोस्टर फॉर्म, रोस्टर फॉर्म, या फिर हम बोल सकते हैं टेबुलर फॉर्म, या फिर इसका एक और नाम होता है लिस्टेड फॉर्म। रिलेशन को मैं एक और तरीके से दिखा सकता हूँ, जब नंबर्स के बीच में रिलेशन होगा तो मैं उसको कोऑर्डिनेट प्लेन में भी प्लॉट कर सकता हूँ। हम अपने अगले एग्जाम्पल से देखेंगे कि हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कोऑर्डिनेट प्लेन में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एग्जाम्पल नंबर टू ले लेते हैं। ठीक है, मैंने कहा एग्जाम्पल नंबर टू के लिए मान लेते हैं हमारे पास एक सेट है एक्स, इस बार एक्स ले लेते हैं। ठीक है, इसमें कुछ एलिमेंट है, लेट से फोर वन टू। ठीक, वाई मैंने ले लिया यहाँ पे, लेट से थ्री फोर और ज़ीरो। ठीक है, अच्छा आप ये देखिए रिलेशन में पहला सेट कहाँ से, रिलेशन में जो पहला एलिमेंट था वो कहाँ से था, ए से। रिलेशन में दूसरा एलिमेंट कहाँ से था, बी से था। तब हम इनको बोलते हैं relation from A to B, relation from A to B. क्या मतलब है इसका? Relation from A to B का मतलब है पहला एलिमेंट ए से आएगा, दूसरा एलिमेंट बी से आएगा। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अब इसी तरह ये जो रिलेशन है, ये रिलेशन कहाँ से कहाँ तक है, is a relation from X to Y. So relation from X to Y, ठीक है, मैंने ऐसे लिख दिया। इसका मतलब है पहला एलिमेंट कहाँ से आएगा, एक्स से आएगा, दूसरा एलिमेंट कहाँ से आएगा, वाई से आएगा। ठीक है, अब रिलेशन बताए थे इसमें, इसमें रिलेशन हम ऐसा ले लेते हैं, लेट से रिलेशन का नाम मैंने आर टू रख दिया। आर वन हम पहले वाले को रख सकते हैं, इसको आर टू रख सकते हैं, आर थ्री रख सकते हैं, क्यू रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर हम आर रखते हैं। तो मैं are to इसलिए सेकंड रिलेशन है बोल के मैंने कहा दो एलिमेंट्स के बीच में रिलेशन है, ए और बी के बीच में, और ए कहाँ से लिया जाएगा, पहले सेट यानी एक्स से लिया जाएगा, और बी कहाँ से लिया जाएगा, दूसरे सेट यानी वाई से लिया जाएगा। यहाँ पर भी वही लिखा है, relation from X to Y का मतलब भी यही है, सेम है, ठीक है। अब मैं कहता हूँ कि ए और बी तब रिलेटेड है जब ए इज लेस देन क्या है, बी है, ठीक है। तो अभी हम ये देखते हैं ये अभी हमने कौन सा फॉर्म लिखा है, ये लिखा है हमने सेट बिल्डर फॉर्म। ये आपको समझ में आएगा जब हम जनरलाइज करके स्टेटमेंट लिखते हैं तो इसे बोलते हैं सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक है जी। उसके बाद इसी रिलेशन को मैं एरो डायग्राम से ज़रा रिप्रेजेंट करके देखता हूँ, ठीक है। ये हो गया एक्स सेट, ये हो गया वाई सेट, ये एक्स है, ये वाई है, ये बंद होगा प्रॉपर, ठीक है। इसमें कुछ एलिमेंट्स ले, लेते जो थे, फोर है यहाँ पे, वन है, टू है, और यहाँ पे क्या है, थ्री है, फोर है, ज़ीरो है, ठीक है जी। अब क्या बताया गया था रिलेशन, हम रिलेटेड तब मानेंगे जब एक्स सेट का एलिमेंट वाई सेट के एलिमेंट से रिलेट लेस होगा। तो क्या फोर लेस है थ्री से, फोर क्या लेस है फोर से, फोर क्या लेस है जीरो से, फोर किससे लेस नहीं है तो फोर किससे रिलेटेड नहीं होगा। क्या वन जो है वो लेस है थ्री से, बिल्कुल है, तो वन को थ्री से रिलेट कर देंगे। क्या वन जो है वो लेस है फोर से, बिल्कुल है, तो वन को फोर से भी रिलेट कर देंगे। क्या टू लेस है थ्री से, यस, इसका मतलब टू थ्री से भी रिलेट होगा। क्या टू लेस है फोर से, यस, टू फोर से भी लेस है। क्या टू लेस है जीरो से, नहीं है, ठीक है। तो अभी हमने जो ये बनाया है इसको हम लोग बोलते हैं एरो डायग्राम, एरो डायग्राम, ठीक है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं। अब इसी को जरा हम लोग लिख, लिखते हैं नेक्स्ट फॉर्म में, जिसे हम लोग बोलते हैं रोस्टर फॉर्म। तो आर टू में देखिए कौन सा किससे रिलेटेड है, वन रिलेटेड है किससे, थ्री से, वन रिलेटेड है किससे, फोर से, टू रिलेटेड है थ्री से, और टू रिलेटेड है किससे, फोर से, ठीक है जी। तो ये हो गया आर टू। Are to में मैंने आपको बता दिया कौन सा किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो ये जो अभी मैंने बताया है, जिस तरह से हमने डायरेक्टली एलिमेंट्स को रिलेट किया है, इसको क्या बोलते हैं, रोस्टर फॉर्म। अभी हमने पहले भी, इससे पहले वाले एग्जाम्पल में भी देखा था रोस्टर फॉर्म। अच्छा, इससे पहले वाले एग्जाम्पल में मैंने एक बात की थी, हम रिलेशन को एक और तरीके से दिखा सकते हैं, कोऑर्डिनेट प्लेन में दिखा सकते हैं, ठीक है। सीधी लाइन नहीं बन रही है, देखते हैं कोई टूल अगर सीधी लाइन के लिए पड़ा हो यहाँ पे। सीधी लाइन ड्रॉ करने के लिए यहाँ पे मुझे फ़िलहाल कोई टूल नहीं दिख रहा है, तो कोई बात नहीं, फिर से सीधी लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं।
तो चलो ये चलिए मान लेते हैं काफ़ी हद तक सीधी बन गई है पहले के कंपैरिजन में, और ये चलिए मान लेते हैं, ठीक है जी। ये ओरिजिन हो गया आपका, ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया। अब जरा पॉइंट्स को प्लॉट कर लेते हैं जो जिससे रिलेटेड है। वन किससे रिलेटेड है, थ्री से रिलेटेड है, तो वन यहाँ कहीं होगा, थ्री शायद यहाँ कहीं होगा, यहाँ मान लेते हैं। तो ये जो पॉइंट है ये है वन कॉमा थ्री। फिर वन किससे रिलेटेड है, वन है किससे रिलेटेड है, फोर से रिलेटेड है, ठीक है। फिर टू किससे रिलेटेड है, टू थ्री से रिलेटेड है, तो ये टू कॉमा थ्री भी आएगा और टू कॉमा फोर भी आएगा, ठीक है जी। तो ये हम बोलते हैं, इसको ज्योमेट्रिकल फॉर्म बोल सकते हैं, ज्योमेट्रिकल फॉर्म, या फिर हम ये बोल सकते हैं कोऑर्डिनेट फॉर्म, ठीक है। अब आप एक चीज़ देखिए, अगर मैं कहता हूँ एवरी रिलेटेड पेयर, अच्छा अब अगर अब मैं आपको यहाँ बोलता हूँ, देखिए आप पहला एग्जाम्पल देखिए, पहले एग्जाम्पल में जो मैंने रोस्टर फॉर्म लिखा है वो कहाँ लिखा हुआ है रोस्टर फॉर्म, अच्छा ये लिखा है पहले एग्जाम्पल में रोस्टर फॉर्म, ये लिखा हुआ है मैंने। अगर मैं बोलता हूँ यहाँ पे कितने Relations है, अगर मैं आपसे ये सवाल पूछता हूँ, मैं बोलता हूँ कि इसमें कितने Relations है, नंबर ऑफ Relations बताना है आपको, इसमें कितने Relations है, ठीक है। तो अगर आप सोच रहे हैं नंबर ऑफ Relations, अगर आप सोच रहे हैं नंबर ऑफ Relations थ्री है, तो आप एकदम गलत है। देखिए यहाँ पे रिलेशन सिर्फ एक ही है, रिलेशन है इज हस्बैंड ऑफ, एक ही रिलेशन है, सब में एक ही रिलेशन है। हाँ रिलेटेड पेयर्स तीन है, तो नंबर ऑफ Relations, ये जो मैंने अभी एग्जांपल दिया था इसमें नंबर ऑफ Relations एक है, number of related pair by same relation, मतलब इसी रिलेशन से कितने रिलेटेड पेयर्स बन रहे हैं, तीन रिलेटेड पेयर बन रहे हैं। तो आपको समझ में आ गई ये बात। अब इस वाले एग्जाम्पल में आते हैं, यहाँ पे नंबर ऑफ Relations की अगर बात करें, यहाँ पे नंबर ऑफ Relations क्या है, नंबर ऑफ Relations एक ही नंबर ऑफ Relations है, ठीक है, वन ओनली। क्या है वो रिलेशन, इज लेस देन। फिर अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे नंबर ऑफ रिलेटेड पेयर्स की, नंबर ऑफ रिलेटेड पेयर्स, तो यहाँ पे नंबर ऑफ रिलेटेड पेयर्स चार है। देखिए एक पेयर, दूसरा पेयर, तीसरा पेयर, चौथा पेयर, तो फोर पेयर्स हो गए, ठीक है जी। तो यहाँ तक हमें समझ में आ गया। अभी हम लेमेंस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग कर रहे थे, मैंने आपको सबसे पहले बताया what do you understand by relation, उसके मैं बाद मैंने बताया आ, कि how can you represent relations in four different forms, that is set builder form, roster form, arrow diagram representation and coordinate, coordinate points representation, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए यहाँ पे, इसमें चार रिलेटेड पेयर है एंड एवरी रिलेटेड पेयर, ये मैं नोट में लिख रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखना, नोट करके मैं लिख रहा हूँ, नोट क्या लिख रहा हूँ मैं इसमें, every, every related pair, related pair, कितने पेयर है यहाँ पे, चार है, एक दो तीन और चार। Every related pair exist, As a point in two dimensional coordinate system. बात समझ आ गया, आ गई होगी आपको। हर रिलेटेड पेयर, जितने भी रिलेटेड पेयर है, यहाँ पे कितने रिलेटेड पेयर है, चार रिलेटेड पेयर है, और हर रिलेटेड पेयर का अस्तित्व जो होगा वो कैसा होगा, वो एक पॉइंट की तरह होगा coordinate, two D coordinate system में। ठीक है जी, आपको बात समझ आ गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने कही है। एवरी रिलेटेड पेयर, हर रिलेटेड पेयर का जो अस्तित्व होगा वो एक पॉइंट की तरह होगा। एक रिलेटेड पेयर एक पॉइंट, दूसरा रिलेटेड पेयर दूसरा पॉइंट, ऐसी चौथा रिलेटेड पेयर चौथा पॉइंट। ठीक है जी, अब इसके बाद आते हैं जरा नेक्स्ट टॉपिक में। अभी हमने लेमैन्स डेफिनेशन देखी है, अब हम आते हैं जरा मैथमेटिकल डेफिनेशन पे। मैथमेटिकल डेफिनेशन ऑफ रिलेशन, ठीक है जी, तो क्या है मैथमेटिकल डेफिनेशन ऑफ रिलेशन, इसको देखते हैं जरा। देखिए पहले वाला, दूसरा वाला जो एग्जांपल है उसमें देखिए जरा, ये जो सेकंड एग्जांपल मैंने लिया है इसमें नंबर्स ले रखे मैंने, है ना, नंबर्स ले रखे हैं। अगर मैं यहाँ पे ए क्रॉस बी बनाता तो ए क्रॉस बी में कितने एलिमेंट आते, तीन यहाँ पे, तीन यहाँ पे, नौ आते, और ये सारे, ये जो चार है ना, ये तो होते ही उसमें नौ में। बात समझ आ गई आपको? मैं बना नहीं रहा हूँ नौ पेयर्स। ये जो रिलेशन में जितने भी पेयर आ रहे हैं ये हमेशा ए क्रॉस बी के अंदर होंगे। इसी तरह अगर इससे पहले वाला एग्जाम्पल लेते हैं, ये जो पहले वाला एग्जाम्पल है जिसमें पहले सेट में भी चार एलिमेंट है, दूसरे सेट में भी चार एलिमेंट है, तो ए क्रॉस बी में टोटल सोलह एलिमेंट्स आते हैं, और उन सोलह एलिमेंट्स में ये तीन पेयर तो होते ही, ये जो रिलेटेड पेयर मैंने तीन बना रखे हैं ये उन सोलह के सोलह पेयर्स में होते हैं। तो मैथमेटिकल डेफिनेशन क्या बनती है आप समझिए। ठीक है, मैथमेटिकल डेफिनेशन बन रही है कि रिलेशन, अगर मैं कहता हूं कि if A and B are two sets, if A and B are two sets, then a relation capital R, relation capital R is a subset of A cross B. Subset समझते हैं, इसका मतलब है मैं ये कह रहा हूं रिलेशन में जितने एलिमेंट आ रहे हैं वो सारे के सारे ए क्रॉस बी के अंदर होंगे। ठीक है, तो होपफुली आपको बात समझ आ गई होगी। अब हम एक बात और कह रहे हैं, नंबर ऑफ Relations. ठीक है, नंबर ऑफ Relations याद कीजिए, मैंने आपको पहले बताया था जो इज हस्बैंड ऑफ था उसमें तीन पेयर रिलेटेड थे पर रिलेशन एक ही था, नंबर ऑफ Relations वहां पे एक था। ठीक है, सेकंड जो रिलेशन लिया था मैंने वहां पे वो था इज लेस देन, तो जब मैंने इज लेस देन लिया था तो चार रिलेटेड पेयर्स बन रहे थे पर नंबर ऑफ रिलेशन एक ही था। तो अभी हमारा सवाल ये है कि अगर ए सेट में फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, बी सेट में फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, तो टोटल कितने डिफरेंट Relations बन सकते हैं from A to B. From A to B का क्या मतलब है? पहला जो एलिमेंट होगा वो ए से लिया जाएगा, जो दूसरा एलिमेंट है वो कहाँ से लिया जाएगा? बी से लिया जाएगा। तो अगर मैं ये कह रहा हूँ ए में फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, बी में फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, तो कितने डिफरेंट रिलेशन बन सकते हैं फ्रॉम ए टू बी, है ना। फ्रॉम ए टू बी का मतलब पहला एलिमेंट ए से दूसरा एलिमेंट बी से। जैसे कि जो मैंने ऊपर एग्जाम्पल लिया था उसमें एक रिलेशन लिया था इज लेस देन, हो सकता है उस रिलेशन दूसरा मैं एक रिलेशन क्रिएट करता from A to B is greater than. तीसरा रिलेशन हो सकता था मैं बनाता is less than equal to. चौथा रिलेशन हो सकता था मैं बनाता था is greater than equal to. पांचवा रिलेशन हो सकता था मैं बनाता इज नॉट इक्वल टू। छठा रिलेशन हो सकता था कि मैं बनाता A is equal to B plus one. Next relation हो सकता था A is equal to B plus two. Next हो सकता था B is equal to A minus one. कुछ भी हो सकता था। कितने Relations बन सकते हैं जब मेरे पास ए में कुछ एलिमेंट है, बी में कुछ एलिमेंट है, तो टोटल कितने रिलेशन बन सकते हैं। अभी जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया उससे ऐसा लगेगा कि हो सकता है इनफाइनाइट Relations बने, ठीक है, जैसे कई लोगों के मन में आएगा इनफाइनाइट Relations बने, ठीक है, पर जरा समझने की कोशिश करते हैं इनफाइनाइट Relations बन रहे हैं नहीं बन रहे हैं, ठीक है। देखिए रिलेशन जो है ना वो ए क्रॉस बी का सबसेट है। बात समझ आ गया आपको? रिलेशन जो है वो ए क्रॉस बी का सबसेट है। ये जो है ये मैथमेटिकल डेफिनेशन, लेमैन्स डेफिनेशन क्या थी? It is a rule that relates elements of set A to the elements of set B. बात समझ आ गई? It is a rule that relates elements of set A to the elements of set B. बस mathematical definition, relation is a subset of A cross B. जब एक relation is a subset of A cross B लिखा हुआ आएगा तब भी आप समझ जाना ये relation from A to B है, पहला एलिमेंट ए से दूसरा एलिमेंट बी से। अगर रिलेशन ए क्रॉस बी का सबसेट है तो अगर मैं ए क्रॉस बी के सारे सबसेट काउंट कर लूं, अगर मैं ए क्रॉस बी के सारे सबसेट काउंट कर लूं तो मैं नंबर ऑफ Relations काउंट कर सकता हूं। तो नंबर ऑफ सबसेट्स मुझे काउंट करने पड़ेंगे ऑफ ए क्रॉस बी, ठीक है। तो कैसे काउंट कर सकते हैं? मुझे नंबर ऑफ सबसेट्स का फॉर्मूला होता है two raise to power number of elements in a set. तो यहाँ पे जो सेट है वो ए क्रॉस बी है, तो two raise to power number of elements in A multiply by number of elements in B. यानी कि अगर मैं अबव एग्जाम्पल की बात करूं, देखिए मेरे पास ये डेफिनेशन आ चुकी है नंबर ऑफ Relations, ये आपने इलेवेंथ में पढ़ रखा है, ये आ गया नंबर ऑफ Relations, ठीक है। तो नंबर ऑफ Relations है two raise to power number of elements in A into number of elements in B. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है अभी जो हमने ऊपर एग्जाम्पल लिया था लेस देन वाला, उसमें कितने एलिमेंट थे? पहले सेट में तीन एलिमेंट थे, दूसरे सेट में कितने एलिमेंट थे? तीन एलिमेंट थे। यानी टोटल कितने डिफरेंट Relations बन सकते हैं? आर वन लेस देन हो गया, R two ठीक है, आर वन हो गया लेस देन, या आर वन हो गया रिलेशन वन, are to हो गया is greater than, R three हो गया is less than equal to, R four हो गया is greater than equal to, R five हो गया नॉट इक्वल टू। ऐसे बहुत सारे रिलेशन बन सकते हैं। ठीक है, फिर रिलेशन बन सकता है जब ए जो होगा वो बी से एक ज़्यादा होगा, ठीक है, जब ए होगा वो बी से दो ज़्यादा होंगे, इस तरह बहुत सारे रिलेशन बन सकते हैं। ठीक है ना, तो कई लोगों के मन में इनफाइनाइट आया होगा, लेकिन ये आ रहा है हमारा answer two raise to the power nine. Two raise to the power nine का मतलब क्या होगा, इसको मैं टू की पावर थ्री होल पावर थ्री कर सकता हूँ, यानी एट की पावर थ्री यानी फाइव वन टू, यानी कि ए से बी तक टोटल कितने डिफरेंट रिलेशन बन सकते हैं, पाँच सौ बारह। अब आप बोलेंगे इनफाइनाइट बन रहे थे यार ऐसे तो, ठीक है ना, लेकिन मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर मान लीजिए इसका आउटपुट और लेस देन इक्वल टू का आउटपुट अगर सेम आता है तो ये दो अलग रिलेशन थोड़ा ना माने जाएंगे, ये तो एक ही रिलेशन माना जाएगा। बात समझ आ गई मैं क्या बोल रहा हूँ? दो अलग अलग रिलेशन नहीं माने जाएंगे। अगर, अगर दोनों Relations में सेम ऑर्डर्ड पेयर्स है तो उसको दो अलग रिलेशन थोड़ा ना, एक ही रिलेशन माना जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया नंबर ऑफ Relations, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। अब थोड़ा सा ट्वेल्थ का भी टच दे देते हैं। ठीक है, अभी मैंने आपको अभी जो डेफिनेशन अभी मैंने बताई थी उसके अकॉर्डिंग मैंने बताया रिलेशन जो है वो सबसेट है किसका, ए क्रॉस बी का। ठीक है, मैंने नंबर ऑफ Relations भी काउंट कर दिया आपके लिए, नंबर ऑफ Relations जो कि आया था two raise by number of elements in A multiply by number of elements in B. अब आप एक चीज समझिए, relation is a subset of A cross B. अब ये बताइए कि रिलेशन में मैक्सिमम एलिमेंट कब आएंगे, जब रिलेशन किसके बराबर हो जाएगा, ए क्रॉस बी का बराबर। इसका मतलब है अगर ए क्रॉस बी आपको आता है लगाना, निकालना, सारे पेयर्स बनाते हैं उसमें, सारे पॉसिबल पेयर्स बनाते हैं, उसमें कोई रिलेशन का लेना देना नहीं होता है। लेकिन अगर रिलेशन और ए क्रॉस बी बराबर हो गए, यानी अगर दोनों में ऑर्डर्ड पेयर सारे सेम है, ठीक है, तो मैं कहूंगा R is equal to A cross B हो गया। और ऐसा भी हो सकता है कि आर में एक भी पेयर ना बने, तो आर इज इक्वल टू क्या हो गया, फाइव हो गया, क्योंकि वैसे ही फाइव जो होता है वो सबसेट होता है ए क्रॉस बी का। इसका मतलब ये जो रिलेशन बन रहा है ये भी ए क्रॉस बी का सबसेट है, ये जो रिलेशन बन रहा है ये भी ए क्रॉस बी का सबसेट है, क्योंकि इक्वल टू में भी इक्वल टू भी सबसेट होता है। तो देखिए जब आर की वैल्यू फाइव होती है उसे हम लोग बोलते हैं वॉइड रिलेशन। अभी मैं आपको एक एग्जांपल से बताऊंगा कौन सा वॉइड रिलेशन है। और जब आर की वैल्यू ए क्रॉस बी के इक्वल होती है तो उसे बोलते हैं यूनिवर्सल रिलेशन। समझ आ गई बात आपको? जब आर किसके इक्वल होगा, ए क्रॉस बी के इक्वल होगा, तो उसे बोलेंगे यूनिवर्सल रिलेशन। जब आर फाइव के इक्वल होगा तो उसे बोलेंगे वॉइड रिलेशन। ठीक है, अब आता है एक ट्रिवियल रिलेशन। अभी मैं एग्जांपल भी दूंगा आपको। ट्रिवियल रिलेशन देख लेते हैं पहले क्या होता है। देखिए आपने कभी ये शब्द सुना होगा एक्सट्रीम। ठीक है, एक्सट्रीम का क्या मतलब होता है? एक्सट्रीम में ना मैक्सिमम भी आ जाता है, एक्सट्रीम में मिनिमम भी आ जाता है। मतलब अगर मैं एक्सट्रीम बोलूंगा, अगर मान लीजिए एक बक्सा है, उस बक्से का नाम एक्सट्रीम है और उसमें दो कंपार्टमेंट्स हैं, तो एक कंपार्टमेंट को मिनिमम कह सकते हैं, दूसरे कंपार्टमेंट को मैक्सिमम कह सकते हैं। मैं ये नहीं कह सकता जो मिनिमम मैक्सिमम दोनों हो वो एक्सट्रीम है, नहीं। Extreme is a category that contains both maximum and minimum. Similarly, trivial relation is a category that contains, ठीक है, it is a category, it is a category that contains Both void relation and universal relation. ठीक है, आपको समझ में आ गई बात। नोट ज़रूर बनाएं, वीडियो को पॉज कर करके बनाएं, पर बनाएं ज़रूर। ठीक है, तो ट्रिवियल रिलेशन आप सबको समझ में आ गया क्या होता है। ट्रिवियल रिलेशन एक कैटेगरी है, एक बक्से का नाम है। एक्चुअली बक्सा नहीं है, मैं आपको ऐसी वर्चुअली इमेजिन करने के लिए बोल रहा हूँ। मान लीजिए एक बक्से का नाम है ट्रिवियल रिलेशन, उसके अंदर दो कैटेगरी बनाई है, दो कंपार्टमेंट है। एक कंपार्टमेंट में क्या आएगा, वॉइड रिलेशन आएगा, एक कंपार्टमेंट में क्या आएगा, यूनिवर्सल रिलेशन आएगा। ठीक है, अब लास्ट रह गया है कि मैं इनका एग्जाम्पल दे दूँ एक एक, तो एग्जाम्पल ले लेते हैं। लेट से मैंने कहा एक सेट है ए, इसमें दो एलिमेंट है वन एंड टू। एक सेट है बी, इसमें एलिमेंट है थ्री एंड फोर। मैंने कहा रिलेशन जो है आर, ठीक है, ये ए और बी के बीच में रिलेशन है small A small B. Small A कहाँ से ले रहे, कैपिटल ए से। स्मॉल बी कहाँ से ले रहे, कैपिटल बी से। ए और बी कब रिलेटेड है, जब A is less than B है। अब आप एक चीज़ देखिए, यहाँ पे ए क्रॉस बी क्या आ रहा है, पहले तो ए क्रॉस बी बना लेते हैं। ए क्रॉस बी बनाते हैं, वन थ्री से पेयर बनेगा, वन का फोर से पेयर बन सकता है, टू का थ्री से पेयर बन सकता है, टू का फोर से पेयर बन सकता है। ये सारे पॉसिबल पेयर्स लिख लिया मैंने। अब मैं रिलेशन की बात करता हूँ। लेस देन का रिलेशन है, मैंने पहला एलिमेंट ए से पिक करना है, मैंने वन पिक कर लिया, पढ़ते के पढ़ के देखते हैं, वन is less than three सही आ रहा है, इसका मतलब वन थ्री से रिलेटेड है। वन is less than four सही आ रहा है, यानी वन फोर से रिलेटेड है। ठीक है, वन के साथ सारे बन गए। अब टू is less than three भी सही है, टू is less than four भी सही है। आप यहाँ पे देखिए जो आर है वो किसके इक्वल आ गया है, ए क्रॉस बी के इक्वल आ गया है, यानी कि इस एग्जाम्पल में आर इज यूनिवर्सल रिलेशन. देखिए सिर्फ हम रिलेशन का सिंबल देख के नहीं बता सकते यूनिवर्सल रिलेशन है या नहीं है। यूनिवर्सल रिलेशन है या नहीं है, it also depends on the sets. ठीक है, कौन से सेट, जो ए और बी सेट है उन पे भी डिपेंड करता है। ठीक है जी, तो ये हो गया हमारा किस तरह का एग्जाम्पल, ये हो गया हमारा यूनिवर्सल रिलेशन का एग्जाम्पल। अब बस इसमें मैं हल्का सा चेंज करूंगा और आप देखेंगे ये वॉइड रिलेशन का एग्जाम्पल भी बन जाएगा। ठीक है, तो मैंने कहा इसको आर वन मान लेते, चलिए आर वन आर वन. अब मैं एक और ले लेता हूँ are to. ठीक है, are to में क्या कहा मैंने, मैंने कहा एक्स और वाई दो एलिमेंट है, एंड एक्स कहाँ से लेंगे, सेट ए से, एंड वाई कहाँ से लेंगे, सेट बी से। कब रिलेटेड माने जाएंगे, जब X is greater than Y होगा। ठीक है, तो अब बना के देखते हैं। मुझे पता है जो पहला एलिमेंट है वो कहाँ से पिक करना है, ए से। मैंने वन पिक किया, वन is greater than three, सही है क्या, नहीं, तो नहीं रिलेट होगा। वन is greater than four सही है क्या, नहीं है। टू is greater than three गलत, टू is greater than four नहीं, तो यानी कोई भी रिलेट नहीं हुआ। तो यानी ये किस तरह का रिलेशन हो गया, वॉइड रिलेशन हो गया। ठीक है, तो आज हमारा ये पूरा इलेवेंथ का रिवीजन एक बार हो चुका है। आ, मैंने आज आपको व्हाट्सएप ग्रुप में एक्सरसाइज सेंड कर दी है, आप उसे ज़रूर देखें। एंड उसके बाद अगर कोई डाउट है तो आज आप क्लास में पूछ सकते हैं। ठीक है, तो thank you. मैं आपसे मिलता हूँ अगले लेक्चर में, यूट्यूब में एंड जूम में, दोनों में।